नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं rahasya ke paar और आज इस वीडियो पे एक्सप्लेन करने जा रहे हैं वैम्पायर डायरीज का सीज़न 7 का एपिसोड नंबर 4। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले वीडियो को जरूर लाइक करें, जिससे मेरी मोटिवेशन बनी रहती है गाइस डेली वीडियो अपलोड करने के लिए। अगर नए चैनल पे तो सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, जिससे कि मैं ज्यादा कंटेंट लाऊं आपके लिए इस वैम्पायर डायरीज के बाद भी। तो प्लीज लाइक करें वीडियो को। अब शुरू करते हैं एपिसोड नंबर 4 राइट now. पहला सीन हम फ्यूचर का देखते हैं, जहां पर अलारिक कोई मशीन सही करने लग रहा है और बहुत ही ज्यादा स्ट्रेस दिखाई दे रहा है। तभी हम देखते हैं पता चलता है वो एक डोल को सही कर रहा है और तभी हम देखते हैं दो उसकी ट्विन बेटियां कमरे में आती हैं और कहती है डैडी आपने क्या सही कर दिया है टॉय? और तभी हम देखते हैं अलारिक बोलता है नहीं अभी तो सही नहीं हो पाया है, बट तुम सोने के लिए जाओ, टाइम हो रखा है और ब्रश कर लेना। और तभी हम देखते हैं दोनों बेटियां उसकी ना कहती हैं, हंसते हुए वहां से जाने लगती हैं। और तब बोलते हैं मैं करवा के रहूंगा और मैं तुम्हारे पीछे आ रहा हूँ। और तभी हम देखते हैं एकदम बच्चों की आवाज बंद हो जाती है और ये देख के हम देखते हैं अलारिक डरता है, अपनी गन निकालता है जो उसने छुपाई हुई थी और चुपचाप आगे बढ़ने लगता है। और देखते हैं डेमन सामने खड़ा था गेट पर और उसको देख के उसकी दोनों बेटियां एक तरह से हैरान चुप खड़ी थी गेट के अंदर। और तभी हम देखते हैं बोलता है डेमन तुम यहाँ क्या कर रहे हो, कोई मर गया है क्या? और तब बोलता है कोई नहीं मरा है, बट तुम्हारी लाइफ देखो, जो तुम्हें चाहिए तो तुम्हें मिल चुका है। और ये कहने के बाद अलारिक बोलता है अगर कोई नहीं मरा है तुम यहाँ पर आए क्यों हो? और ये कहने के बाद डेमन बोलता है अगर कोई मरा नहीं है तो मर सकता है, अगर तुमने मुझे घर के अंदर इन्वाइट नहीं किया तो। और ये कहने के बाद हम देखते हैं अलारिक एकदम टेंस हो जाता है और शायद वो घबरा जाता है डेमन से। अब फिर हम देखते हैं प्रेजेंट टाइम में भी बैठा हुआ था फिनिक्स स्टोन लेके अलारिक और अपनी वाइफ की डेड बॉडी के डिब्बे के आगे। तभी हम देखते हैं डॉक्टर वापस आता है और बोलता है तुम पागल तो नहीं हो, तुम कल रात से यहीं पर बैठे हो। और ये कहने के बाद अलारिक बोलता है मुझे यहाँ पर अकेला छोड़ दो और मुझे कुछ काम है, आज रात के लिए मैं यहीं पर रहने वाला हूँ। और ये कहने के बाद डॉक्टर बोलता है तुम रियल में पागल हो, जो पूरी रात बैठे हो, तुमको अपनी वाइफ की डेड बॉडी के साथ ऐसा करना क्या है? और ये कहने को बोलते हैं इससे तुम्हें कोई मतलब नहीं है, ये लो पैसे और मत आना। और तभी हम देखते हैं डॉक्टर इरिटेट हो चुका था उसके बहानों से और बोलते चलो पैसे लेके मैं जा तो रहा हूँ, बट याद रखना डेड बॉडी एक लिमिट तक ही फ्रीज की जा सकती है, उसके बाद उसको दबाना ही पड़ेगा। और ये कहकर वहां से चला जाता है। और तभी हम देखते हैं अलारिक को वैसे बहुत बुरा लग रहा था इस मोमेंट पर। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि इस टाइम पे डेमन अपनी मॉम से बात कर रहा था और उसने डील कर ली थी Oscar के बदले अलीना की डेड बॉडी जो कॉफिन के अंदर है उसके लिए। और तभी हम देखते हैं उसकी माँ बोलती है तुम कितने बड़े साइकोपैथ हो, जस्ट अलीना की बॉडी को अपने पास रखने के लिए ये सब कर रहे हो और मेरी फैमिली मेंबर को एक तरह से थ्रेट कर रहे हो। तुम्हें पता है अलीना पाने के बाद भी तुम उसको अपने पास नहीं पा सकते हो क्योंकि वो अभी भी उस कॉफिन के अंदर है। और ये कहने के बाद बोलता है उससे मुझे कोई मतलब नहीं है, डील डील है। और ये कहने के बाद उसकी मॉम बोलती है मुझे एक तरह से Oscar से बात करनी है, अगर उसको कुछ हुआ तो ध्यान रखना मैं तुम्हें रियल में मार दूंगी। और ये कहने के बाद बोलता है हाँ धमकी किसी और को देना, आके ले जाओ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, रिवेन में इस वजह से होश में नहीं है वो, मुझे सिर्फ अलीना चाहिए। और ये कहने के बाद फोन काट देता है। और वहीं पर हम देखते हैं वो Oscar के पास जाने लगता है और वहां पर Oscar नहीं था और ये देख के डरने लगता है कि Oscar कहाँ चला गया। और तब बोलता है Oscar मुझे तुम्हारे ऊपर लगे ब्लड की स्मेल आ रही है, कहाँ हो तुम? और तभी एक कपबोर्ड खोलता है, देखता है कि Oscar की लाश उसके ऊपर गिरती है। और जैसे वो जमीन पे गिरती है हम देखते हैं डेमन एकदम हैरान था और एक तरह से बोलता है यार मजाक मत करो, और बहुत बुरी तरह से टेंस हो जाता है कि Oscar मर चुका है, लिली यहाँ पर आ रही है और शायद इसकी बैंड बजा देगी। फिर हम बानी को देखते हैं जो अलारिक से मिलने जा रही थी, बट तभी उसके रूम में एक तरह से कैरोलाइन उठ जाती है हॉस्टल के अंदर थे, और तभी वो कैरोलाइन से गले मिलने जाती है और बोलती है मैं जलूंगी तो नहीं, और तभी कैरोलाइन बोलती है नहीं ये सिर्फ वैम्पायर्स के लिए है, वैलरी ने इसलिए किया है क्योंकि मैं स्टेफन से और दूसरे वैम्पायर से एक तरह से कॉन्टेक्ट में ना आ सकूं, उसका इविल मैजिक। और ये कहती है बानी मैजिक से तो मुझे याद आया, मुझे आज अलारिक को हेल्प करनी है, मतलब झूठी मूठी हेल्प करनी है एक स्टोन से रिजरेक्ट करने के लिए वापस उसकी वाइफ को जो को, बट मैं रियलिटी में ऐसा कुछ नहीं करने वाली हूँ, वो स्टोन इविल है, बट उसको ऐसा दिखाऊंगी जिससे उसको बुरा ना लगे और मैं ट्राई भी कर सकूं। और ये कहने के बाद एक तरह से वहां से जाने लगती है। तभी हम देखते हैं डेमन ने एक तरह से स्टेफन को बुला लिया था और स्टेफन आके देखता है एक तरह से Oscar की लाश को और बोलता है तूने ये क्या किया और ये सब करने की क्या जरूरत थी, पहले से वो पकड़ा, दोस्ती की, किडनैप किया और शायद तूने मार भी दिया। और तभी डेमन बोलता है मैंने नहीं मारा है, किसी और ने मारा है, पता नहीं कैसे मारा है, मुझे नहीं पता। और ये कहने को स्टेफन बोलता है सारी गलती तेरी है, तू किसी भी हद तक जा सकता है, तुझे लगता था अलीना की जान को अब खतरा है, अब तो पक्का खतरा होगा और वो छोड़ने नहीं वाली है लिली। और ये कहने के बाद बोलता है तू अब मोम की तरफदारी कर रहा है, एक दिन तू उनके साथ रहा उन जैसा ही बन गया। और तभी डेमन को स्टेफन समझाता है ऐसा कुछ नहीं है, थिंक is मैं इसमें बिल्कुल भी शामिल नहीं होना चाहता हूँ, तू इस चीज को खुद सही करेगा। और ये कहने के बाद उसको छोड़ के जाने लगता है और बोलता है जो भी तूने किया है वो तेरी गलती है। तभी हम देखते हैं डेमन बोलता है मेरी हेल्प कर दे इसको ठिकाने लगाने में, कोई भी आ सकता है। और तभी हम देखते हैं वहां पर नोरा और मैरी आने लग रहे थे और बोलते हैं कि लिली ने जो काम दिया हमको Oscar को ढूंढने का वो करके रहेंगे। तभी हम देखते हैं कि वो कैंपस को देखते हैं बोलते हैं चलो यहाँ पर बहुत कुछ खाने को है। और तभी हम देखते हैं मैरी बोलती है कंट्रोल करो, हमें खाने नहीं आए, काम पे आए हैं और हम काम करके जाएंगे। तभी हम देखते हैं वो नॉक करने लगते हैं। उसी मोमेंट पे डेमन और स्टेफन मिलकर उसकी लाश को ठिकाने लगा रहे थे, बट तभी हम देखते हैं उसकी लाश को कहीं पर छुपा देते हैं। और तभी नोरा और मैरी गेट खोलते हैं और बोलते हैं तुम ऐसे घर में रहते हो, तुमको तो सेल्वाटोर हाउस जैसा घर चाहिए था ना, बट क्या करे तुम्हारी मॉम ने तुम्हारे घर से ही तुम्हें निकाल दिया और तुम्हें ऐसे एक तरह के कॉलेज के अपार्टमेंट्स में रहना पड़ रहा है। और ये कहने को देखने लगती है और बोलती है कि Oscar कहाँ पर हमको लाकर दो क्योंकि उसको बुलाया गया है और तुमने लास्ट टाइम जहां पर कहा था वहां पर तुम नहीं पहुंचे थे और लिली को बहुत गुस्सा आया था इसलिए उसने हमको भेजा है। तभी हम देखते हैं कि नोरा वहां पर चीजें तोड़ने लग जाती है और ये देख के स्टेफन अपनी फोटो बचाता है और बोलता है यहाँ पर कुछ भी नहीं है, Oscar हमें मार के यहाँ से चला गया और ब्लड के निशान जो है सिर्फ उसी की वजह से है और वो यहाँ से भाग चुका है और यहाँ पर कुछ भी नहीं है। और ये कहने के बाद मैरी बोलती है हम उसको ढूंढ के रहेंगे, don't worry, but बदला जरूर लेंगे। और ये कहने के बाद वहां से चले जाते हैं और जाते ही हम देखते हैं कि दोनों भाई बहुत ज्यादा टेंस्ड भी थे और रिलैक्स हो जाते हैं कि उनको वो लाश नहीं मिली। फिर हमें पता चलता है कि उन दोनों भाइयों ने Oscar की लाश को बाहर खिड़की से बाहर टंगा दिया था, जहां पर उन दोनों का ध्यान गया ही नहीं था। और तभी हम देखते हैं जैसे चली जाती है नोरा और मैरी, वो लाश को अंदर खींचने लगते हैं और खींचने के बाद बोलते हैं इसको कुछ तो करना ही पड़ेगा और उसको एक तरह से सोफा पे पटक के मारते हैं। और तभी हम देखते हैं गेट पे एक लड़की आ जाती है और ये देख के डेमन बोलता है शायद तुम रॉन्ग कमरे में आ गई हो। और ये देखने के बाद हम देखते हैं उसको एक चिट पकड़ाती है और चिट में लिखा हुआ था अगर उसका टाइम पर नहीं मिला और या फिर कुछ गड़बड़ पाई गई तो हर घंटे में कोई ना कोई इस कॉलेज का स्टूडेंट मरेगा। और तभी हम देखते हैं वो स्टार्ट होता है अब से, और जो लड़की आई थी वो अपने आप को जान से मार देती है। और ये देख के दोनों भाई घबरा गए थे कि ये दोनों साइकोटिक बिचेस यहाँ पर आ चुकी हैं सब लोगों को मारने के लिए। फिर हम देखते हैं स्टेफन वहां से निकलता है और कैरोलाइन से मिलता है, उसको कॉफी पकड़ाता है और तभी उसका हाथ जलता है और कहता है सॉरी टच हो गया। और तभी कैरोलाइन बोलती है मेरी गलती है, और क्या तुम वेलरी से मिली और उससे एक तरह से पता किया तुमने? और तभी स्टेफन बोलता है मैं उससे बिल्कुल भी नहीं मिला हूँ और मिलने की जरूरत क्या है। और तब बोलता है वो तुम्हारा पहला प्यार था स्टेफन, तुम्हें मिलना चाहिए। और बोलता है मुझे तो ऐसा कुछ नहीं लगा, इस वजह से मैं उससे मिला भी नहीं हूँ। उससे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर आ चुकी है, मैरी और नोरा यहाँ पर हैं और एक तरह से एक एक करके स्टूडेंट्स को मारने वाली है और मुझे उसे रोकना है। और ये कहने को बोलता है क्या कर सकते हैं हम, और तभी बोलता है कि ये देखो पार्टी एक तरह से हेल और हेवन का एक तरह से थीम है, मैं उनको इसके लिए इन्वाइट करूंगा। और ये कहने के बाद कैरन बोलती है रियल में वो मानने वाली है, वो तब तक नहीं मानेगी जब तक उन्हें खुद का आइडिया नहीं लगेगा और मैं समझ गई उनको कैसे बताना है। और तभी स्टेफन बोलता है ओके हम ये करते हैं, स्टेफन कैरोलाइन के साथ मिलकर एक तरह से बेवकूफ बनाने वाला था उन दोनों को। और वहीं पर हम देखते हैं कि डेमन ठिकाने लगाने वाला था Oscar को। तभी कैरोलाइन एक तरह से पोस्टर निकाल के देखने लगती है और जानबूझ के नोरा और मैरी को दिखा रही थी। और तभी हम देखते हैं वो दोनों उसके हाथ से वो पोस्टर छीनती हैं और बोलती है ये क्या चीज है, और बोलते हैं एक तरह से बॉल पार्टी है और हेल और हेवन का एक तरह से थीम है, बट तुम्हारे काम का क्या, तुम तो साइकोपैथ हो ना, तुम्हें इसकी जरूरत नहीं है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि मैरी बोलती है मैं जरूर देखूंगी, और बोलती है इस पार्टी में कौन जाना चाहेगा, ये फालतू चीज है। बट तभी हम देखते हैं नोरा बोलती है अच्छी चीज तो है, हम यहाँ पर एंजॉय कर सकते हैं। और ये बोलने के बाद हम देखते हैं कि वो दोनों एग्री हो जाते हैं आने के लिए। और तभी हम देखते हैं कैरोलिन हंसते हुए जाते हैं और बोलती है तुम पार्टी में एंजॉय करोगी, चलो कर लो, करना है तो मेरे हिसाब से तो कुछ होने नहीं वाला है। और एक है वहां से जाने लगती है। बट तभी हम देखते हैं उन दोनों को गुस्सा आता है और वो कैरोलिन को वापस बुलाते हैं और कहते हैं कि तुझे हमारी हेल्प करनी पड़ेगी और अगर तुमने नहीं की तो देखना हम तुम्हें मार डालेंगे। और ये करके उसको थ्रेट करते हुए उससे हेल्प लेते हैं। बट पता नहीं चलता इन दोनों को कि एक तरह से कैरोलाइन का ही प्लान था। तभी हम देखते हैं कि मैरी एक तरह से कैरोलाइन की ड्रेस पहन लेती है और कैरोलाइन से पूछती है मैं कैसी लग रही हूँ। तभी कैरोलाइन बोलती है हाँ ठीक लग रही हो। और तभी हम देखते हैं मैरी को गुस्सा आता है और बोलती है बस ठीक लग रही हूँ, तो मैं नेक्स्ट ड्रेस व्हाइट कलर की पहनती हूँ, उसमें ब्लड तुम्हारे बॉडी का होगा और तब वो रेड कलर ज्यादा अच्छा लगेगा डेविल के ऊपर। और ये कहने के बाद कैरोलाइन बोलती है तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है, मैं तुम्हें अपनी ड्रेस भी दे रही हूँ, एक तरह से एडवाइस भी कर रही हूँ, मुझे सिर्फ तुम्हारी एक हेल्प चाहिए कि जो एक तरह से वेलरी ने मेरे ऊपर स्पेल किया ये वाला व्रिवेन वाला, तुम वो हटा दो बस और मेरी स्किन जलने से बचा दो। और ये कहने को बोलते हैं बिल्कुल भी नहीं कर सकती हूँ, वेलरी की कभी भी बैड साइड पे मत जाना, मैं बता रही हूँ, जितनी वो अच्छी लगती है उतनी वो बुरी भी हो सकती है और वो बहुत बड़ी साइकोपैथ है, शायद तुझे और कुछ बुरा कर दे। और ये कहने के बाद साफ मना करती है। वहीं पर हम देखते हैं नोरा के पास स्टेफन जाके सेम चीज पूछता है, बट तभी नोरा भी मना करती है और बोलती है कि वेलरी की रॉन्ग साइड पे कभी मत जाना, वो ज्यादा खतरनाक हो जाती है। और ये करने के बाद हम देखते हैं कि मैरी बाहर आती है और नोरा को दिखाने लगती है कि ड्रेस कैसी लगी, और नोरा बोलती है हाँ अच्छी तो है बट इसको और बेटर किया जा सकता है। और तभी हम देखते हैं कि ऊपर वाला फाड़ने लगती है और बोलती है ज्यादा डेविल लगोगी तुम इससे। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि मैरी को गुस्सा आता है और बोलता है क्या डेविल, मैं रियल डेविल बन के दिखाऊं तुम्हें। और तभी एक सीजर लेती है और अपने मैजिक से एक बंदे को मार देती है। और ये देखने के बाद स्टेफन उसे बचाने जाता है और उसको गुस्सा आ जाता है और बोलता है फालतू की चीजें बंद करते हैं, हम लिली के कहने पे यहाँ पर लोगों को मारने के लिए आए थे और हम मारने जा रहे हैं। और तभी हम देखते हैं मैरी वहां से चली जाती है और नोरा उसका पीछा करते हुए जाती है। और अब स्टेफन समझता है कि इन दोनों को समझाना नामुमकिन है। फिर हम देखते हैं सैल्वाटोर हाउस के अंदर वेलरी एक तरह से खाना बना रही थी और ये देख के Enzo वहां आता है और बोलता है किसके लिए खाना बना रही हूँ, मेरे लिए? और बोलते हैं नहीं तुम्हारे लिए नहीं, Oscar घर पे आने वाला है। और ऐसा एक्ट करती है जैसे उसने कुछ किया ही ना हो। और तभी हम देखते हैं बोलते हैं कल रात को कहाँ थी वैसे वेलरी तुम? और ये कहने के बाद वेलरी Enzo से बोलती है तुम्हें क्या मतलब है। और तभी हम देखते हैं वहां पर लिली आ जाती है और बोलती है Enzo तुम बाहर जाओगे, मुझे कुछ बात करनी है लिली से। और तभी वो लिली से अकेले में बात करती है और पता लगाती है उसके बेटे और वेलरी के बीच के रिलेशनशिप के बारे में। और तब वेलरी बोलती है तो बचपना था मेरा और ऐसा कुछ भी नहीं है। और तभी लिली बोलती है अच्छा अगर ऐसा है तो तुम अब तक उसकी जर्नल अपने पास क्यों रखती हो, अगर तुम्हें कुछ बताना है तो मुझे बता सकती हो, कोई बड़े इश्यू नहीं है और ये करेक्ट टाइम है। और तभी वो बोलती है नहीं मुझे कुछ नहीं बताना है और साफ मना कर देती है। फिर हम अगला सीन देखते हैं कि मिस्टिक फॉल्स पूरा बंद पड़ा था और वहां पर एक टूरिस्ट बस आके रुकती है और एक बंदा एक्सप्लेन करता है टाउन के बारे में, वहां पर एनिमल अटैक्स होते थे, ये होता था। और वहीं पर हम देखते हैं Matt as an police inspector वहां पर आ जाता है और बोलता है इन सब चीजों को बंद करो, यहाँ से जाओ, तुम टाउन की वायलेशन को तोड़ रहे हो। और ये कहने के बाद जो एक्सप्लेन करने वाला बंदा बोलता है यहाँ पर कुछ भी तो नहीं है, मेरे पास ग्राहक बन रहे हो। और वो बोलते हैं नहीं तुम यहाँ से निकलो वरना तुम एक तरह से मैं गिरफ्तार कर लूंगा। और तभी हम देखते हैं वहां पर Enzo आ जाता है और बोलता है यहाँ पर बहुत कुछ है, यहाँ पर कुछ जगहों पे तो भूत भी दिखे हैं और ये सब कह के लोगों को डराने की कोशिश करता है। और तभी हम देखते हैं मैट बोलते हैं यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है और इन लोगों को यहाँ से जाओ वरना मैं तुम्हें सबको गिरफ्तार कर लूंगा। और तभी हम देखते हैं वो सारे ट्रैवलर लोग वहां से चले जाते हैं। और तभी बोलता है Enzo तुम यहाँ कर क्या रहे हो और यहाँ मेरे पास है तो मैं तो गोली मार दूंगा। और तभी वो मैट से बोलता है मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए, तुम्हें पता है मैं किन के साथ रहता हूँ, हेरेटिक्स के साथ, रात को सोने भी नहीं देते, हमेशा गप गप करते रहते हैं। और ये कहने को बोलता है हाँ समझ सकता हूँ कि तुम उन सारों के साथ रहते हो, तो ऐसा कर सकते हो म्यूजिक शॉप पे जाके कुछ एक तरह से डीवीडी ले लो, अपने गाने वाने सुनते रहो, और क्या चाहिए तुम्हें। और ये कहने के बाद बोलता है मैट मुझे तो तेरी हेल्प चाहिए, मुझे एक तरह से जितने भी टाउन में कैमरास लगे उनको देखना है कि वहां पर हो क्या रहा है, मुझे एक तरह से हेरेटिक को फाइंड करना है। और मैट शायद उसे अलाउंस दे देता है। अब फिर हम देखते हैं हेलोवीन पार्टी शुरू हो चुकी है और वहां पर कैरोलाइन और स्टेफन आए हैं जो एक तरह से बेबी सिटिंग कर रहे हैं नोरा और मैरी की। मैरी एक तरह से इजीली एडजस्ट नहीं हो पा रही आज के टाइम में और नोरा आराम से हो पा रही है और उनके बीच थोड़ी बहस हो रखी है कि कौन बेटर है। और वहीं पर हम देखते हैं कि मैरी बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड थी कि दूसरी लड़कियां एक तरह से अटेंशन दे रही है नोरा को और मैरी को बहुत ही ज्यादा जेलसी फील हो रही थी इस मोमेंट पर। अब फिर हम देखते हैं थोड़ी देर बाद वो दोनों एक तरह से बहस कर रहे थे और दूर बैठी कैरोलिन बताती है स्टेफन को कि झगड़ने लग रहे हैं एक रीजन से कि एक तरह से नोरा मॉडर्न होती जा रही है और मैरी को बहुत ज्यादा टेंशन है कि शायद वो उसे छोड़ के ना चली जाए अगर उसको आजादी मिल गई तो।
और ये कहने को स्टेफन बोलते हैं तुमने बस उसको देखते ही बता दिया ये सब, और बोलती है हाँ मैंने सिर्फ ऑब्जर्व किया है। बट तभी हम देखते हैं डांस म्यूजिक जैसे स्टार्ट होता है, म्यूजिक के साथ दोनों डांस करने लग जाते हैं। और ये देखने के बाद कैरोलाइन बोलती है शायद मैं गलत सोच रही हूँ, शायद उनके बीच में और कोई प्रॉब्लम भी हो सकती है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि अब कैरोलाइन और स्टेफन के बीच में थोड़ा तनाव आ जाता है कि वो डांस साथ कर नहीं सकते क्योंकि उसकी बॉडी वर्वेन में। और इस मोमेंट पे वो बोलती है कि क्या करूँ, तुम एक तरह से वैलरी से मिलो और बात कर लो ना, मुझे एक तरह से क्यों फंसाया हुआ इन चीजों में। और तभी स्टेफन बोलता है हाँ मैं मिल तो लूंगा, पर तुम्हें भी तो टेंशन है कि मैं मेरी एक्स से मिलूंगा तो शायद तुम्हें ना छोड़ दूं, ये तुम्हारा एक तरह से इनसिक्योरिटी है। और तभी कैरोलाइन बोलती है ऐसी कोई बात नहीं है, हम तो सिर्फ वेट कर रहे हैं सही टाइम और मोमेंट का। और ये कहने के बाद दोनों बहस करते हैं। बट उसी मोमेंट पे हम देखते हैं नोरा वहां से जा चुकी थी और जाने के बाद एक लड़की के ऊपर फीड करने लग रही थी, जिसे देख के मैरी को बहुत गुस्सा आता है और कहती है तुम ये सब क्यों कर रही हो। और ये कहने का बोलती है हम दोनों मिलके भी तो एंजॉय कर सकते हैं ना मैरी, प्रॉब्लम यह है कि तुम सोचती हो कि नाइनटीन सेंचुरी है जब मुझे तुम्हारी प्रोटेक्शन की जरूरत पड़ेगी और ऊपर से तुम एक तरह से मॉडर्नाइज नहीं हो रही हो, इसमें मेरी क्या गलती है। और ये कहने को वहां से जाने लगती है। और तभी हम देखते हैं मैरी का दिल टूट चुका था और कहती है चलो वही करते हैं जो हम यहाँ करने आए थे और मुझे किसी से कोई मतलब नहीं है। और तभी हम देखते हैं मैरी बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाती है। अब फिर हम अगले सीन में देखते हैं बानी को जो अभी अलारिक के साथ उस मुर्दा घर में थी और बोलती है कि अलारिक मैं तुम्हारी वाइफ को जिंदा तो कर दूंगी बट तुम रश नहीं करोगे पिछली बार की तरह, और इस फिनिक्स स्टोन को मैं खुद हैंडल करूंगी स्लोली, क्योंकि लास्ट टाइम इसके विजन्स मेरे दिमाग को खराब कर रहे थे और मैं अपने आप देखूंगी, अगर होगा तो सही है वरना मैं जबरदस्ती नहीं करूंगी किसी भी चीज के साथ और स्पेल के साथ तो बिल्कुल भी नहीं। और वहीं पर हम देखते हैं डेमन एक तरह से लाश को घसीटते हुए लाता है Oscar की को और बोलता है पहले इसको जिंदा करो उसको बाद में करना। और ये देख के बानी हैरान हो जाती है और टेंशन भी कि एक तरह से उसका काम डबल हो चुका है। अब फिर हम देखते हैं बानी अपना स्पेल स्टार्ट कर चुकी थी और एक बार Oscar की आंखें खुलती हैं और फिर वापस बंद हो जाती हैं और ये देख के बोलती है ये वाला स्पेल नहीं है कुछ और ट्राई करती हूँ। वहीं पर हम देखते हैं अब डेमन को गुस्सा आ रहा था कि यार वर्क क्यों नहीं कर रहा है। तभी अलारिक बोलता है तू इतनी बकवास ना कर, हम भी उसी के लिए वेट कर रहे हैं कि स्पेल किसी तरह से काम करे और सब सही हो जाए। और तभी हम देखते हैं डेमन सीधा फोन करता है स्टेफन को और पूछता है कि वहां पर कैसे हालात हैं। और स्टेफन बोलता है तू बता वहां के हालात कैसे हैं कि बानी ने वो कर दिया जो तुझे कहा था करने के लिए। और बोलता है हाँ ट्राई कर रही है। और पीछे मुड़ के देखता है कि पूरी Oscar की बॉडी में आग लग चुकी थी और बोलता है शायद थोड़ा टाइम भी लग सकता है, कोई जरूरी नहीं है कि अभी हो जाए, और तू वहां पर संभाल के रखना उन दोनों को। और ये कहने के बाद बोलता है कैसे संभालू, दोनों को पागलपन का दौरा पड़ रखा है, तीन को तो हम बचा चुके हैं मरते मरते और पता नहीं कितनों को मारने की तैयारी करके बैठी है, मैं कुछ ही टाइम तक संभाल सकता हूँ। अब फिर हम अगला सीन देखते हैं सेल्वाटोर हाउस का, जहां पर अभी आया Enzo एक डेड बॉडी को लेकर। और ये देख के वेलरी बोलती है इतने सारे ब्लड बैग रखे हैं बेसमेंट में, उनको क्यों नहीं यूज करते हो। और ये कहने के बाद बोलता है यार मुझे कभी कभी वेन से पीना पसंद है, ऊपर से टाउन का एक चक्कर लग जाता है, मेरे यहाँ पर टाइम पास नहीं होता घर में। और ये कहने के बाद वेलरी से पूछता है कि तुम कहाँ पर गई थी, क्योंकि मुझे हाल ही में पता चला तुमने गाड़ी चुराई है और तुम Whitmore College गई थी जहां पर एक तरह से Oscar भी डेड पाया गया था मेरे हिसाब से तो, और वो मिल भी नहीं रहा है शायद। और ये कहने के बाद वेलरी बोलती है मरा वरा नहीं है, वो यहीं पर होगा, कहीं भाग गया होगा। और ये कहने के बाद बोलता है मुझे तो फिर लिली को बताना पड़ेगा ना सारी सिचुएशन। और ये कहने के बाद वो बढ़ने लगता है और तभी हम देखते हैं उसको वेलरी रोकती है और बोलती है हाँ मैंने उसे मारा है, उसका रीजन ये है कि वो बहुत कुछ जानता था और मुझे उसे मारना पड़ा, वरना वो जूलियन को वापस ले आता। और ये कहने के बाद Enzo बोलता है जूलियन कौन है वैसे ये? और ये कहने के बाद वेलरी बोलती चलो तुम्हें लिली ने ये तक नहीं बताया तुम उसके फैमिली का पार्ट हो कि जूलियन कौन है उसकी लाइफ में और क्या मैटर करता है, और मेरे हिसाब से वो सबसे बड़ा और इविल इंसान है और वो तुम्हारी जगह लेगा लिली की लाइफ में, क्योंकि तुमसे ज्यादा प्यार करती है लिली उसे, और शायद तुमको एक तरह से रिप्लेस ही कर दे। और ये कहने के बाद Enzo एकदम शॉक हो जाता है। फिर हम अगले सीन में देखते हैं बानी अपना स्पेल वहां पर करने लग रही थी और एक तरह से उसको जिंदा कर देती है और एकदम Oscar उठता है, चिल्लाता है दर्द के मारे। और ये देख के डेमन बोलता है बानी सच बोलूं मैंने तुमसे खतरनाक पर्सन आज तक अपनी लाइफ में नहीं देखा। और ये कहने के बाद बानी खुद भी डरी हुई थी और वहां पर Oscar को होश आ चुका था। तभी हम देखते हैं डेमन उसके साथ सेल्फी लेता है और बोलते हैं चलो तुम्हारी मॉम को पहुंचा देता हूँ लिली को, और वो एक तरह से सेल्फी फॉरवर्ड कर देता है। और वहीं पर हम देखते हैं उसको गाड़ी में बैठा के ले जाने लगता है, बट तभी Oscar बोलता है मुझे बहुत ज्यादा भूख लग रही है। और तभी हम देखते हैं बानी उसे एक ब्लड बैग पास करती है और बोलती है तुम उसको लेके जाओ, अलीना को छुड़वाओ और मैं यहाँ पर अलारिक की वाइफ जो को वापस जिंदा करती हूँ। और ये कहने के बाद अंदर चली जाती है और वहीं पर हम देखते हैं कि डेमन सीधा लेके जाता है Oscar को लिली के पास। अब फिर हम अगले सीन में लिली को देखते हैं जो एक तरह से Enzo के साथ बैठी थी और Enzo बोलता है मुझे तुम्हें कुछ पूछना है, किसी के बारे में पूछना है। वहीं पर हम देखते हैं अभी लिली टेंस थी कि लड़कियों का अब तक फोन नहीं आया, वो स्कूल गई थी लोगों को मारने के लिए। और तभी हम देखते हैं इस मोमेंट पे Enzo बोलता है कि जूलियन कौन है तुम मुझे बताओगी, और ये कितना खतरनाक इंसान है। और ये कहने के बाद लिली बोलती है तुमने उसे खतरनाक कैसे कहा जब तुम उसे जानते ही नहीं हो, वो तो एक तरह का संत टाइप इंसान है और मैं जिससे बहुत ज्यादा प्यार करती हूँ और मैं उसको वापस लाने वाली हूँ जो मर गया था। और ये कहने के बाद मर गया था मतलब क्या? और तभी बोलते कुछ नहीं। और तभी उसके फोन पे मैसेज आता है और बोलता है कि चलो अब Oscar वापस आ चुका है और मुझे यहाँ से जाना होगा, और ये कह के वहां से चली जाती है। उसी मोमेंट पे हम देखते हैं कि इस टाइम पे मैरी थी जो पार्टी के अंदर गुस्सा थी और उसकी नोरा से लड़ाई हो चुकी थी और किसी पे फीड करने के लिए घूम रही थी वहां यहाँ वहां देखकर। और तभी हम देखते हैं किसी लड़की को टारगेट करती है जैसे ही वो, और तभी देखते हैं स्टेफन बीच में आता है और बोलता है तुम्हारा काम यहीं खत्म हुआ है, एक तरह से Oscar मिल चुका है। और ये कहने के बाद बहुत ज्यादा निराश हो जाती है और गुस्सा हो जाती है। और तभी स्टेफन समझाता है तुम गुस्सा क्यों और नोरा कहाँ है? और ये कहने के बाद बोलती है नोरा आज के टाइम के लोगों की जैसी बन चुकी है, हर जगह मुंह मारते फिरेगी और मुझे ऐसा पसंद नहीं है। और ये कहने के बाद गुस्सा हो जाती है और बोलती है कि शायद ये मॉडर्न चीजें मेरे रिलेशनशिप को खराब कर देंगी। और ये कहने के बाद स्टेफन समझाता है ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, पहली बात कि मेरे और मेरी गर्लफ्रेंड कैरोलाइन के बीच में यही प्रॉब्लम चल रही है जब से वेलरी बीच में आई है, बट उसका प्रॉब्लम वेलरी नहीं है, उस पहले जो उसकी बॉडी के ऊपर लगा हुआ है। और ये कहने को बोलते हैं तुम don't worry, ये सब चलता रहता है और तुम चाहो तो एक तरह से वो स्पेल हटा सकते हो मेरी गर्लफ्रेंड पे से, और तभी उसे रिवेन का इंजेक्शन मार के बेहोश करके वहां से लेके चला जाता है। तभी हम देखते हैं इस मोमेंट पे डेमन लेके जाने लग रहा था Oscar को, और Oscar बोलता है मुझसे एक तरह से कंट्रोल नहीं हो रहा, मुझे और ब्लड चाहिए। और ये कहने को डेमन बोलता है यार तू मत पी इतना, पहली बात तो दो बैग पी चुका है, थोड़ी देर बाद पी लेना, लिली को लेट करना पसंद नहीं है, लास्ट टाइम मैं सजा भुगत चुका हूँ और फिर से नहीं भुगतनी है मुझे। पर तभी हम देखते हैं Oscar कंट्रोल नहीं कर पाता, गाड़ी से कूद जाता है और हम देखते हैं कि डेमन बहुत ज्यादा चिंता करता है कि जंगलों की तरफ भाग रहा था। तभी हम देखते हैं कि मैट वहां पर पहुंच जाता है और वहां देखता है कि किसी बंदे की लाश गिरी हुई है और ये देख के टेंशन होने लगता है और चारों तरफ देखने लगता है। और तभी हम देखते हैं उसके पीछे डेमन आता है और बोलता है मैं तुम्हारी हेल्प करने आया हूँ यहाँ पर और मैं इस केस को दो मिनट में सॉल्व कर दूंगा। थिंग is एक हेरेटिक भाग चुका है और वो इन लोगों को मार रहा है। और तब मैट बोलता है तुम पागल हो गए हो, आज हैलोवीन नाइट है, बहाने से लोग आएंगे यहाँ पर टाउन में घोस्ट टाउन समझकर, और कितने लोगों की मौत हो सकती है। और ये कहने का बोलता है चलो तो मुझे तुम्हारी हेल्प करनी पड़ेगी हेरेटिक को पकड़ा जा सके। और ये कहने के बाद हम देखते हैं डेमन उसको पकड़ने के लिए निकल लेता है वहां से। तभी हम देखते हैं एक टूरिस्ट बस थी जिसके अंदर बहुत सारे लोग बैठे हुए थे, जिसको मैट ने पहले भगा दिया था टाउन से, और वो बोल रहे थे हम लास्ट लोकेशन पे, इसके बाद चलेंगे यहाँ से। और तभी हम देखते हैं जितनी भी ऑडियंस थी उसकी बस में बैठी हुई और बोलती है हम तो डरे ही नहीं। और तभी बस का ड्राइवर पीछे मुड़ता है और कहता है मैं डराने के लिए नहीं आया हूँ, यहाँ पर कोई जंप स्केयर मिलेगा तुम्हें। और ये कहने के बाद अब गाड़ी चलाने लगता है और तभी हम देखते हैं सामने से Oscar आता है, उसको गाड़ी का शीशा तोड़ के बाहर फेंकता है। और ये देख के सब लोग सोचते हैं ये शायद एक एंटरटेनमेंट का पार्ट है और सब क्लैप करने लगते हैं। और जैसे वो क्लैप करने लगते हैं देखते हैं कि ये रियल था। और तभी Oscar पीछे से आता है और गाड़ी के अंदर घुस के सबको मार डालता है एक एक करके और सब लोगों की हत्या कर देता है। तभी वहां पर हम देखते हैं लिली पहुंचती है और बोलती है Oscar ये क्या कर रहे हो तुम, और मैंने कितनी बार कहा है जब तुम ब्लड पीते हो तुम होश खो देते हो और ऐसा तुम्हें नहीं करना चाहिए, बाहर निकलो। और ये कहने के बाद Oscar बाहर निकलने लगता है और ये देख के डेमन पीछे से आता है और बोलता है समझ गया, जितने भी तुम्हारे फेवरेट बेटे हैं उन सबको एक तरह से रिपर प्रॉब्लम है ना। और ये कहने के बाद हम देखते हैं लिली कुछ नहीं बोलती है और Oscar को बोलती है जाके बैठ जाओ गाड़ी में, हम यहाँ से जा रहे हैं। और तभी डेमन बोलता है चलो ये डील तो हो गई, अब तुम मुझे बताओ मेरी अलीना कब दे रही हो। और ये कहने के बाद बोलता है अलीना तुम्हें वहीं पर मिल जाएगी, तुमने जहां पर छोड़ा था, और वो वापस आ चुकी होगी। फिर हम अगले सीन में देखते हैं कि नोरा ढूंढने लग रही थी मैरी को और उसे सॉरी बोलना चाहती थी एक तरह से। और तभी हम देखते हैं आसपास देखने लगती है और उसको कहीं भी नहीं दिखाई देती। और जब सामने जाके देखती है पता चलता है कि स्टेफन ने उसे गर्दन से पकड़ा हुआ है और वो बेहोशी की हालत में है। वहीं पर हम देखते हैं स्टेफन बोलता है मेरी गर्लफ्रेंड पे उसे स्पेल उतार दो वर्वेन वाला, और मैं इसको छोड़ दूंगा वरना मैं इसको मार दूंगा। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि अब गुस्सा आने लगता है नोरा को और बोलती है तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई ऐसा करने की। और ये कहने के बाद हम देखते हैं पीछे से एकदम उसको पकड़ लेती है कैरोलाइन, उसके हाथ से वर्वेन निकल रहा था जिससे वो जलने लग रही थी। और नोरा से बोलती है कि मेरा साइफन कर लो, पूरा मैजिक एब्जॉर्ब कर लो वरना मैं तुम्हें मार डालूंगी। और तभी हम देखते हैं नोरा उसको पूरा मैजिक एब्जॉर्ब कर लेती है जो उसको स्किन जला रहा था, एक तरह से वर्वेन में बदल दिया था। और फिर उसकी गर्दन तोड़ती है और सीधा हम देखते हैं कि कैरोलाइन भागती है स्टेफन की तरफ और वो दोनों किस करने लगते हैं और बहुत ही ज्यादा इंटीमेट हो जाते हैं। अब फिर हम अगले सीन में देखते हैं कि अब जिंदा हो चुकी थी नोरा वापस और वहां पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा दिखाई दे रही थी और कह रही थी कि इनकी हिम्मत कैसी हुई हमारे साथ ये बदतमीजी करने की। और वहीं पर हम देखते हैं बैठी हुई मैरी एक तरह से ये सब देख रही है और हंसने लग रही है और तभी नोरा को गुस्सा आता है और बोलती है मैरी तुम हंस क्यों रही हो इस बात पे, ये तो बदतमीजी थी। और तभी बोलती है मुझे कैसे कंट्रोल करूं तुम्हारा इतना गुस्सा देखकर भी, अब मैं समझ पा रही हूँ कि हम यहाँ पर हैं उसका कोई रीजन है। पहली बात तो हमको अपनी लाइफ जीनी चाहिए, इतने साल प्रिजन वर्ल्ड में रहने के बाद हम जीना ही भूल गए थे और हमें जीना फिर से स्टार्ट करना पड़ेगा और पुरानी बातों को भूलना पड़ेगा। और ये कहने के बाद दोनों रोमांटिक स्लो डांस करने लगते हैं और यहीं पर सीन एंड होता है। फिर वहीं अगले सीन में हम देखते हैं कि स्टेफन और कैरोलाइन कैरोलाइन के रूम में थे और कुछ ज्यादा इंटीमेट हो जाते हैं और वहीं पर स्टेफन बोलता है वो चीज पुरानी हो चुकी है, मेरी सिर्फ तुम्हारे साथ हिस्ट्री है और मुझे एक्स गर्लफ्रेंड की कोई चिंता नहीं है, तुम्हें टेंशन लेने की कोई बात नहीं होनी चाहिए। और वो ज्यादा ही रोमांटिक हो जाते हैं और सीधा बेड पर सीन चेंज। तभी हम देखते हैं इस मोमेंट पे मिस्टिक ग्रिल्स के अंदर बैठी हुई थी वेलरी अकेली और बहुत ज्यादा बुरा और गिल्टी फील कर रही थी। उसी मोमेंट पे हम देखते हैं कि वहां पर आ जाता है मैट और बोलता है कौन हो तुम और यहाँ पर क्या कर रही हो। और तभी वेलरी पीछे मुड़ती है और कहती है तुम तो एक हेरेटिक हो ना, बट मैट को वॉर्न करती है कि कोई बकवास मत करना मेरे साथ और मैं तुम्हें मार सकती हूँ। और ये कहने को मैट बोलता है वहां पर पूरी एक ट्रेवलर्स की वैन थी वो सब पूरी खराब कर दी गई है, लोगों को मार दिया गया है और तुमने ही किया होगा शायद। और तभी हम देखते हैं बीच में Enzo आ जाता है और बोलता है इसने नहीं किया है और वो सिर्फ ट्रेवलर्स थे। और उसकी गन ऊपर पकड़ लेता है जब वो फायर करने की कोशिश करता है और बोलता है तुम यहाँ से जा सकते हो मैट। और तभी हम देखते हैं मैट चुपचाप वहां से चला जाता है। वहीं पर हम देखते हैं कि वो वेलरी के साथ बैठता है और बोलता है तुम्हें गिल्टी फील नहीं होना चाहिए, वैसे भी Oscar मिल चुका है। और ये देखने के बाद वेलरी कंफ्यूज थी कि वो कैसे मिल सकता है जब उसने उसे अपने खुद के हाथों से मारा था। फिर हम लास्ट सीन में देखते हैं कि अब लोकेशन पता चल चुकी थी डेमन को और वहां से जाने लगता है। तभी उसकी मोम बोलती है कि तुम कितने हॉरिफाइंग पर्सन हो सिर्फ उसकी डेड बॉडी को लेने के लिए। और ये कहने के बाद हम देखते हैं डेमन बोलता है वो सिर्फ डेड बॉडी नहीं है, वो जिंदा होने वाली है और मैं उसका वेट कर रहा हूँ एक तरह से। और बोलता है कि मैं टाउन में वापस शिफ्ट हो रहा हूँ। और ये कहने के बाद लिली बोलती है चलो मैं अपने ग्रुप से पूछूंगी तुम्हें अलाउ करेंगे कि नहीं। और ये कहने के बाद डेमन बोलता है मैं अपने आप शिफ्ट हो रहा हूँ, तुमसे पूछने की जरूरत नहीं समझता मैं। और ये कहने के बाद टाउन के अंदर जाने का प्लान बना लेता है। तभी लिली बोलती है मुझे पता है तुम एक बहुत ही डेविल काइंड ऑफ पर्सन हो, अगर तुम्हारी लाइफ में अलीना ना हो तो शायद तुम्हारे अंदर ह्यूमैनिटी नहीं होगी। और ये कहने के बाद बोलते हैं मुझे इससे कोई मतलब नहीं है, और ये कह के वहां से चला जाता है। बाद में हम देखते हैं कि वो कॉफिन के पास बैठा था जो उसे मिल चुका था और बहुत बुरा फील करते हुए ड्रिंक करने लगता है और बोलता है कि मुझे तुम्हें इतना मिस करना चाहिए था, बट थिंग is मैं तुम्हें हमेशा मिस करूंगा। नंबर वन, मैं तुम्हें यहाँ से दूर भेज रहा हूँ जिससे कि तुम सेफ रहो, चाहे तुम उसे सौ साल दूर रहो या हजार किलोमीटर दूर रहो, पर तुम सेफ रहोगी। जब भी तुम वापस आओगी तो मेरे पास ही आना पड़ेगा और मेरा दिल तुम्हारे पास ही है। चाहे मैं कितना भी बुरा पर्सन हो सकता हूँ, एक बेकार भाई, एक बेकार बेटा, बट मैं तुम्हारे लिए हमेशा परफेक्ट रहूंगा। और ये कहने के बाद हम देखते हैं टाइलर वहां पर आ चुका था और टाइलर के साथ उसकी कॉफिन को लेके कहीं पर और जगह छुपा देता है जिससे कि वो किसी को मिल ना पाए। उसी मोमेंट पे हम देखते हैं बहुत ज्यादा बुरा फील कर रहा था। और हम लास्ट सीन में देखते हैं कि लिली Oscar को पास के बहुत ज्यादा खुश दिखाई देती है। वहीं स्टेफन अभी कैरोलाइन के साथ उसके रूम में था और जो सोने लग रहा था और बहुत ही खुश दिखाई दे रहा था। और नेक्स्ट मोमेंट पे हम देखते हैं जहां पर बानी और अलारिक जादू कर रहे हैं और वापस लाने की कोशिश करने लग रहे हैं जो को। वहीं पर हम देखते हैं उनका स्पेल कंप्लीट होता है और जो की आंखें खुल जाती हैं और यहीं पर यह एपिसोड खत्म हो जाता है। तो guys I hope you like this episode. अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। अब बहुत सारे डाउट हैं, Oscar इतना बड़ा पागल क्यों है, क्या सारे हेरेटिक इतने पागल हैं? और यहाँ पर हम देखेंगे कि वो जिंदा हो गया है तो वेलरी क्या करेगी, और वहीं पर Enzo को किस पे क्रश है, लिली पे या वेलरी पे, क्योंकि दोनों को लाइन मारते हुए दिखाई दे रहा है। वहीं पर हम देखेंगे कि अलीना को उसने कहां पर भेजा है और डेमन का दिल कितनी बुरी तरह से टूट चुका है अलीना के बगैर, और बाकी सब चीजें देखेंगे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, मिलते हैं अगले एपिसोड में। Tata bye bye. And guys please video को जरूर लाइक करें, नए हैं तो जरूर जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि most of my viewers are unsubscribers. तो प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करो जिससे मैं मोटिवेट होकर और भी अच्छा कंटेंट बना सकूं। तो प्लीज सब्सक्राइब करना और बाय बाय टाटा सायोनारा।